इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे income tax return filing for the partnership firm. जी हाँ, वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूँगा, अगर आप एक एक्सपर्ट के थ्रू अपनी partnership firm की Income Tax Return फाइल करवाना चाहते हैं या बैलेंस शीट पीएनएल अकाउंट बनवाना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए गाइस शुरू करें। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं कि इनकम टैक्स जो है partnership firm के ऊपर कैसे चार्ज होता है, क्या नॉर्मली चार्ज होता है जैसे हमारा इंडिविजुअल पे चार्ज होता है। तो गाइस मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जो partnership firm होती है वो प्रोप्राइटरशिप से बिल्कुल ही अलग होती है। जैसे आप सभी लोगों को पता होगा कि प्रोप्राइटरशिप फर्म में हमारे पास में कोई भी सेपरेट यहाँ पे पैन कार्ड नहीं होता है, लेकिन गाइस पार्टनरशिप में क्या होता है, आप मेरी स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, ये एक पार्टनरशिप का फर्म पैन कार्ड है। तो गाइस partnership firm के अंदर आपको जो पैन कार्ड है वो सेपरेटली यहाँ पे अलॉटेड होता है। तो आपको जो Income Tax Return फाइल भी करनी है वो दो बार करनी पड़ेगी। एक तो करनी पड़ेगी आपको फर्म की, मतलब आपकी partnership firm की हो गई, साथ में गाइस जितने भी उसके अंदर इंडिविजुअल पार्टनर्स हैं उन सभी को भी अपनी यहाँ पे personal income tax return file करनी पड़ेगी। सो गाइस इसके ऊपर जो टैक्स रेट लगता है वो आपका स्लैब लिमिट वाला नहीं लगता जो हमारा इंडिविजुअल केसेस में लगता है, यहाँ पे फ्लैट थर्टी परसेंट लगता है, जो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, एलएलपी, इन सभी के ऊपर यहाँ पे एप्लीकेबल होता है। तो गाइस अब बात करते हैं कि ये जो थर्टी परसेंट जो आपका टैक्स लगने वाला है वो किसके ऊपर लगेगा। तो गाइस बिजनेस के अंदर ऑब्वियसली ये चीज जो है प्रॉफिट के ऊपर लगती है। प्रॉफिट की कैलकुलेशन अभी मैं आगे बताऊंगा। अच्छा गाइस इसके अंदर एक और चीज, अगर मैं कैपिटल गेन की बात करूं तो कैपिटल गेन की जो रेट्स है वो यहाँ पे सेम रहेगी। अगर मैं कोई मान लीजिए आपने शेयर्स वगैरह बाय कर रखे partnership firm के नाम पर, वो अगर आपने शॉर्ट में सेल किए, शॉर्ट टर्म आपको कैपिटल गेन हुआ है तो उसके ऊपर वही फिफ्टीन परसेंट का रेट लगेगा और लॉन्ग टर्म पे बेसिस पे ट्वेंटी परसेंट का रेट लगेगा। सो गाइस अब बात करते हैं कि टैक्स की यहाँ पे कैलकुलेशन कैसे होती है। तो देखिए सिंपली किसी भी बिजनेस में जैसे हम लोगों को जो टैक्स का पेमेंट है वो नेट प्रॉफिट के ऊपर करना पड़ता है, same kind of the thing partnership firm में भी ऐसा होता है। आपकी जो टोटल सेल है उसमें से आपको सारे एक्सपेंसेस और डिडक्शन घटाने पड़ते हैं और उसके बाद में जो नेट प्रॉफिट बढ़ता है उसके ऊपर आपका टैक्स लगता है। अब ये जो एक्सपेंसेस होते हैं, ये जो डिडक्शन होते हैं, उसके अंदर कई सारे एक्सपेंसेस होते हैं, जैसे एडवर्टीजमेंट का खर्चा हो गया, आपकी फर्म से रिलेटेड जो जो खर्चे होते हैं। साथ में गाइस क्या होता है, आप अगर कोई भी partnership firm यहाँ पे बिल्ड करते हैं तो अगर जो उसके पार्टनर्स होते हैं वो क्या करते हैं, मंथली बेसिस पे यहाँ पे सैलरी विड्रॉल करते हैं। जी हाँ, तो जैसे अदर एम्प्लॉय को आप सैलरी देते हैं वैसे उसके जो पार्टनर्स होते हैं वो भी यहाँ पे सैलरी या फिर मान लीजिए उन्होंने कैपिटल अगर लगा रखी है partnership firm के अंदर तो उसके ऊपर उनको इंटरेस्ट भी मिलता है। तो गाइस इस सैलरी और इस इंटरेस्ट का दोनों का ही यहाँ पे partnership firm को यहाँ पे डिडक्शन मिल जाता है एज ए एक्सपेंसेस। बट यहाँ पे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कुछ लिमिट लगा रखी है, उस लिमिट के बियॉन्ड आप नहीं जा सकते हैं। ये लिमिट कवर है गाइस सेक्शन 40 सबसेक्शन बी के अंदर। इसके अंदर मैं डिटेल के अंदर नहीं जाऊंगा वरना आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे। आप गूगल कर सकते हैं इस सेक्शन के बारे में, बहुत ही सिंपल सेक्शन है। साथ में गाइस जो partnership firm होती है उसमें जो डिडक्शंस अलाउ होती है, जैसे हमारा इंडिविजुअल केस में कैसे हमें इंश्योरेंस की मिलती है, हम लोगों ने म्यूचुअल फंड के अंदर ईएलएस फंड में इन्वेस्ट किया उसकी हमें डिडक्शन मिलती है, मतलब जो एटीसी की हमें डिडक्शन मिलती है यहाँ पे partnership firm में ऐसा कुछ भी नहीं मिलता है। यहाँ पे सिर्फ आपको जो है चैप्टर सिक्स के अंदर जो डिडक्शन मिलेगी वो सिर्फ और सिर्फ डोनेशन की मिलेगी। मतलब अगर आपने partnership firm के नाम पे कहीं पे डोनेशन दिया है तो तभी आपको उस चीज की यहाँ पे डिडक्शन मिलेगी। सो चलिए गाइस अब प्रैक्टिकली बताता हूँ कि आपको यहाँ पे फॉर्म कौन सा फाइल करना है। तो देखिए अगर आप इनकम टैक्स की नए वाले पोर्टल के ऊपर जाएंगे तो सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा, आपका जो partnership firm का पैन कार्ड है, आपको रजिस्टर बटन के ऊपर जाकर सिंपली उसको रजिस्टर करवाना पड़ेगा, उसका एक अकाउंट यहाँ पे क्रिएट करना पड़ेगा। गाइस अकाउंट क्रिएट करने के बाद में आपके पास में यहाँ दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है आईटीआर 5, एक होता है ITR 4। गाइस ITR 5 जो स्पेशली यहाँ पे partnership firm के लिए बना है। ITR 5 सेम आपकी आईटीआर 3 की तरह ही होता है, जिसके अंदर आपको पूरी बैलेंस शीट बनानी पड़ती है, पूरा पी एंड एल अकाउंट बनाना पड़ता है, पूरा ट्रेडिंग अकाउंट बनाना पड़ता है। तो गाइस ये तीनों ही अकाउंट बनने के बाद में आपको सारी चीजें यहाँ पे इंसर्ट करनी होती है। इसके बारे में गाइस ऑलरेडी मैं आईटीआर 3 के अंदर यहाँ पे डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आप लोगों को जानना है, इस वीडियो की स्पेशल लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो गाइस यहाँ पे मैं हाईली रिकमेंड करूंगा जितने भी partnership firm है उनको हमेशा अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स यहाँ पे मेंटेन करके रखने हैं और हमेशा उनको मैं मैक्सिमम ये सजेस्ट करता हूं हमेशा उनको यहाँ पे ITR 5 फाइल करनी चाहिए। गाइस जो सेकंड वाला जो ऑप्शन है वो है ITR 4 का, जो कि एक सिंपल ऑप्शन माना जाता है। ITR 4 के ऊपर भी एक ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूं, जिसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पे आप जाके देख सकते हैं किस तरह से ITR 4 मैंने लाइव करके आपको फाइल करके बताई है। तो गाइस ITR 4 के अंदर क्या होता है, आपको एक प्रिजम्पटिव इनकम दिखानी पड़ती है, मतलब अल्टीमेटली आपकी जो सेल होती है वो दिखानी पड़ती है, प्लस उसके ऊपर आपको एक परसेंटेज ऑफ द प्रॉफिट दिखाना पड़ता है। लेकिन गाइस ये तभी एप्लीकेबल है जब आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स वगैरह मेंटेन नहीं करते, आपका बड़ा ही छोटा सा एकदम बिजनेस है, ज्यादा प्रॉफिट नहीं है, ज्यादा टर्नओवर नहीं है, तब भी आपको यहाँ पे ITR 4 फाइल करनी चाहिए। गाइस सातवीं चीज ये बताना चाहूंगा, यहाँ पे कई बार यहाँ पे ऑडिट की रिक्वायरमेंट भी रहती है। जैसे अगर मान लीजिए अगर आप ITR 4 भी फाइल कर रहे हैं और अपना प्रॉफिट जो है अगर आप 8% के नीचे दिखाना चाहते हैं तो आपको एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से ऑडिट करवानी पड़ेगी। इसके साथ में गाइस अगर आप ITR 5 भी अगर फाइलिंग कर रहे हैं तो वहां पे भी अगर मान लीजिए 1 करोड़ से ज्यादा का अगर टर्नओवर हो रखा है एज अगर प्रोडक्ट बेस्ड बिजनेस है और अगर आप एक प्रोफेशनल है तो 50 लाख से ज्यादा की सेल है आपकी, तो आपको एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से यहाँ पे ऑडिट करानी पड़ेगी। तो गाइस मैं हमेशा रिकमेंड करूंगा अगर आप ITR 5 फाइल करते हैं तो हमेशा एक सीए की मदद यहाँ पे जरूर लिए। ITR 4 डेफिनेटली आप यहाँ पे खुद सेल्फ बेसिस में यहाँ पे फाइल कर सकते हैं। सो गाइस ये मैंने आपको एक पूरा का पूरा ओवरव्यू एक सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में बता दिया कि partnership firm की Income Tax Return किस तरह से फाइल होती है। आप मेरे इन दोनों वीडियो को जरूर देखिएगा, ITR 3 और ITR 2, 4 वाले वीडियो को, ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि ITR 4 कैसे फाइल करनी है और ITR 3 वाले वीडियो को देख के आप समझ जाएंगे कि ITR 5 कैसे फाइल करनी है। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. Thank you guys, thank you very much.